सो BCCI ने रिसेंटली अपने कॉन्ट्रैक्ट, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान किया और कौन से प्लेयर्स इंक्लूड हुए, कौन से एक्सक्लूड हुए, इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे ज्यादा बड़ी गाज गिरी है वो गिरी है दो प्लेयर्स पे, जिनका आप सभी को नाम पता ही होगा क्योंकि दो महीने हो गए हैं यही सब बातें चल रही हैं ishan kishan और श्रेयस अय्यर के बारे में कि वो टीम में इंक्लूड नहीं होते हैं, किस तरह से उनका आगे फ्यूचर रहने वाला है, करियर कैसे रहने वाला है, इन सब के बारे में। और इसके चलते BCCI ने एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट एक जाहिर कर दिया है अपने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू। वो ये है कि ishan kishan और श्रेयस अय्यर दोनों के दोनों प्लेयर्स को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया गया है। अब यहां पे बहुत बड़ा ऐलान है, ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है BCCI की तरफ से कि अगर आप डिसिप्लिन नहीं रहोगे और अपनी वैल्यू नहीं करोगे अपॉर्चुनिटीज की तो आपको ये खामियाजा भी भुगतना पड़ सकता है। तो भाई साहब ये अब बात हो गई है। अब ishan kishan और श्रेयस अय्यर को कॉम्पिटिटिव क्रिकेट खेल के, डोमेस्टिक क्रिकेट खेल के वापसी करनी होगी और इंडिया के लिए एटलीस्ट या तो तीन टेस्ट मैच या आठ वनडे या फिर दस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेलने होंगे सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पाने के लिए। लेकिन अगर मान लो उससे ज्यादा कम, उससे कम मैचेस खेलते हैं जनरली अगर ये सब प्लेयर है, कोई भी प्लेयर, तो उनको क्या होता है, उनको मिलती है मैच फीस बस, उसके अलावा और कुछ नहीं मिलता है। और उसके अलावा क्या पर्क्स होते हैं एक सेंट्रल कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर्स के, वो अगर मैं आपको बताऊं तो ऑफकोर्स एक इंश्योरेंस पॉलिसी जो उनको मिलती है BCCI की तरफ से, इंश्योरेंस रहता है। उसके साथ साथ एनसीए का एक्सेसिबिलिटी रहती है BCCI की तरफ से। उसके अलावा अगर कोई स्टेट क्रिकेटर है या फिर मतलब जो नॉन सेंट्रली कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर है उसको अपनी स्टेट टीम के एसोसिएशन के थ्रू जाना पड़ता है एनसीए के लिए। लेकिन BCCI के अगर आप सेंट्रल कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर हो तो आप डायरेक्टली भी जा सकते हैं वहां पर। और उसके साथ साथ ऑब्वियसली जो मैच फीस होगी उसके अलावा कुछ और नहीं मिलेगा। फॉर एग्जांपल अगर ग्रेड सी क्रिकेटर की बात करें तो उनको ओवरऑल ईयरली बेसिस पे एक करोड़ रुपए मिलेंगे, उसके अलावा ओवर एंड अबव जो भी मैच फीस होगी वो मिलेगी। तो अगर कोई भी प्लेयर दो टेस्ट मैच खेलता है, तीन नहीं खेल पाता है एक पर्टिकुलर पीरियड में, जो कि है फर्स्ट अक्टूबर 2023 से लेकर थर्टीएथ सितंबर 2024 के बीच में सिर्फ दो टेस्ट मैच खेलते हैं फॉर एग्जांपल, तो उनको 30 लाख रुपए मैच फीस मिलेगी, बट उनको उसके अलावा ओवर एंड अबव वो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में फिट नहीं बैठते हैं। एंड इसी के चलते अब इस तरह से ये वो रहता है, पर्क्स रहते हैं जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर्स को मिलते हैं। तो अब बात करें कि कौन कौन से प्लेयर सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में हैं और कितना अमाउंट उनको मिलने वाला है ओवरऑल, एक जो ईयरली कॉम्पनसेशन होती है BCCI के लिए, और मतलब कौन कौन माला माल हो चुका है ये वाली बात करते हैं और किस किस को कितना पैसा मिलता है। क्योंकि BCCI है भाई दिल खोल के छप्पर फाड़ के पैसा देती है, और अगर आप अच्छा खेल रहे हो, देश के लिए खेल रहे हो और रिजल्ट्स लेकर आ रहे हो, तो ऑब्वियसली बात है कि BCCI उसको रेन्यूमरेट करने में बिल्कुल भी नहीं चूकती है। तो अगर हम बात करें ए प्लस कैटेगरी की, ग्रेड ए प्लस जो कि सबसे टॉप लेवल कैटेगरी है, और उनको सात करोड़ रुपए मिलते हैं ईयरली, तो उसमें कौन आता है? तो ग्रेड ए प्लस में आते हैं चार एथलीट्स जो कि हैं rohit sharma, virat kohli, Jasprit बुमराह और रविंद्र जडेजा। और अगर ग्रेड ए की बात करें तो उसमें आते हैं आर अश्विन, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, के एल राहुल, शुभमन गिल और हार्दिक पांड्या, जिनको मिलते हैं पांच करोड़ रुपए हर साल। और उसके साथ साथ ग्रेड बी की बात करें जिसमें तीन करोड़ रुपए हर साल मिलेंगे, और वो एथलीट्स हैं पांच एथलीट्स जिनका नाम है सूर्यकुमार यादव, ऋषभ पंत, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल, यशस्वी जायसवाल।
अब ये ग्रेड बी में ऋषभ पंत जो है पहले ग्रेड ए में थे, लेकिन क्योंकि वो इंजर्ड चल रहे हैं एक्सीडेंट की वजह से और वो खेल नहीं पा रहे थे, इसलिए वो डिमोट होकर ग्रेड बी में आ गए हैं। उसके साथ साथ अब ग्रेड सी की बात करें तो वहाँ पे बहुत सारे इंक्लूजन्स देखने को मिले हैं, जिसमें रिंकू सिंह और तिलक वर्मा का नाम आता है। उसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ उस टीम में है, उस ग्रेड कैटेगरी में है। फिर शार्दुल ठाकुर, शिवम दुबे, रवि बिश्नोई, जितेश शर्मा, वॉशिंगटन सुंदर, मुकेश कुमार, संजू सैमसन, अर्शदीप सिंह, के एस भरत, प्रसिद्ध कृष्णा और आवेश खान और रजत पाटीदार, ये सब क्रिकेटर्स हैं ग्रेड सी में जो कि एक करोड़ रुपए उनको मिलेगा। और ओवरऑल जो ईयरली कॉम्पेंसेशन है उस पॉइंट ऑफ व्यू से apart from their overall match fees. और अब बात करें कि कौन कौन से प्लेयर्स नहीं है इस कॉन्ट्रैक्ट में, ओवरऑल सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के पार्ट नहीं बचे हैं, उनमें सबसे बड़ा नाम आता है ऑब्वियसली ishan kishan का, श्रेयस अय्यर का, उसके साथ सबसे बड़ा और आता है नाम चेतेश्वर पुजारा का और यूजी चहल का भी, अजिंक्य रहाणे भी हैं। तो अब यूजी चहल का नाम बहुत सरप्राइजिंग है सबके लिए, because कहीं ना कहीं सबको उम्मीदें थी कि भाई यूजी चहल ना थोड़ा सा कमबैक करेंगे, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि शायद से BCCI का एक स्टेटमेंट है कि आपसे हम मूव ऑन कर चुके हैं और शायद से आपको और मेहनत करनी पड़ेगी अगर आपको वापस आना है, क्योंकि यूजी चहल अब सिर्फ आईपीएल में दिखेंगे, अब तक इंडियन टीम में भी काफ़ी टाइम से वो नहीं दिखे हैं, काफ़ी बड़ा ड्राई स्पेल चल रहा है और उम्मीदें थी कि शायद दिखे आगे मैचेस में, लेकिन नहीं देखने को मिल रहे हैं और शायद ही BCCI ने मूव ऑन कर लिया। एक सवाल हो सकता है जिसका जवाब BCCI को पता होगा, हमें अभी तक नहीं पता, लेकिन लग तो यही रहा है जिस तरह से चीज़ें चल रही हैं कि BCCI ने शायद से यूजी चहल से मूव ऑन कर लिया है और उसके साथ साथ चेतेश्वर पुजारा और अजिंक्य रहाणे भी नहीं है, उमेश यादव भी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा नहीं है, इवन शिखर धवन भी इस सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा नहीं है। तो ये काफ़ी बड़े बड़े ब्लोज हैं इन सबको मिले हैं जो सीनियर प्लेयर्स को स्पेशली कि सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा नहीं है और कहीं ना कहीं BCCI ये संकेत दे रही है कि शायद से they are not looking forward to them कि आगे वो मूव ऑन कर चुके हैं और उस जूनियर प्लेयर्स या यंगस्टर्स जो है उनको ज़्यादा सपोर्ट करने वाले हैं। तो अब ये देखने वाली बात होगी किस तरह से आगे के सिनेरियोज रहेंगे यहाँ पे ishan kishan और श्रेयस अय्यर के लिए स्पेशली। और उसके साथ साथ जय शाह ने यह भी स्टेटमेंट दिया कि Dhruv Jurel और sarafarz khan को लेकर कि उन लोगों ने अब तक दो मैचेस खेले हैं, बट जैसे ही वो तीसरा मैच खेलते हैं टेस्ट मैच, धर्मशाला टेस्ट, तो वो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के लिए एकदम एलिजिबल हो जाएंगे और ग्रेड सी कैटेगरी का पार्ट बन जाएंगे at pro rata basis. Automatically वो प्रमोट होकर ग्रेड सी कैटेगरी में आ जाएंगे और उनको भी एक करोड़ रुपए हर साल मिलेंगे और उसके अलावा जो मैच फीस मिलती है वो तो मिलती ही मिलती है। तो ये था ओवरऑल BCCI का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट। और इसके अलावा एक और चीज BCCI ने बहुत अच्छी प्रपोज की है यहाँ पे, and they are planning on that कि एक फास्ट बॉलिंग पूल बनाया जाएगा रेड बॉल के लिए और उनका अलग कॉन्ट्रैक्ट होगा। तो उसके बारे में मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से उनको अभी ऐसा कुछ डिटेल्स नहीं है कि किस तरह का पर्क्स मिलेंगे, किस तरह का रेन्यूमरेशन रहेगा, कितना पैसा मिलेगा, लेकिन कौन-कौन से प्लेयर्स उसके लिए कंसीडर किए जा रहे हैं मैं उनके बारे में आपको जरूर बताता हूं नाम। उसमें नाम आएंगे आकाशदीप, विजय कुमार वैशाख, उमरान मलिक, यश दयाल और विद्वत कवेरप्पा। तो इन सब गेंदबाजों के लिए एक स्पेशल फास्ट बॉलिंग पूल बनाया जाएगा, फास्ट बॉलिंग कॉन्ट्रैक्ट रखा जाएगा because of their skills, their contribution to the team और ओवरऑल जो पोटेंशियल होल्ड करते हैं उसके लिए। अब उसके अंदर क्या-क्या आगे पैसा मिलेगा उनको कितना और क्या-क्या फैसिलिटीज मिलेंगी वो अभी तक BCCI ने और सिलेक्शन कमेटी ने अब कुछ ज़्यादा उसके बारे में रिवील नहीं किया, लेकिन आने वाले टाइम में इसके बारे में पता चल जाएगा और अगर हमें पता चल जाएगा तो हम आपको सबसे पहले बता ही देंगे। तो उसके लिए क्रिकेट ज्ञान को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कमेंट्स में अपनी राय जरूर देना कि आपको क्या लगता है कि श्रेयस अय्यर और ishan kishan की वापसी होगी यहाँ पे इंडियन टीम में इतनी जल्दी या फिर बहुत टाइम लगने वाला है और सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट उनको मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा, और कौन सा प्लेयर आपके हिसाब से सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के लिए एलिजिबल और बेहतर कॉन्ट्रैक्ट के लिए था, तो ये भी कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं और अपनी राय जरूर देना। और ऐसी वीडियोस देखने के लिए क्रिकेट ज्ञान को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much.